क्या आपने कभी सोचा है कि क्यूं एक चलती हुई एम्बिलेंस जैसे जैसे आपकी ओर बढ़ती है, उसके साइरेन की पिछ बदलती हुई प्रतीत होती है? वास्तव में साइरेन की पिछ में कोई परिवर्तन नहीं होता, आप जो अनुभव करते हैं वो एक परसीवड साउंड शिफ्ट है, जिसे डॉपलर एफेक्ट की नाम से जाना जाता है सोर्स और अब्जर्वर के बीच होने वाले रेलेटिव मोशन के कारण वेव यानी तरंग की फ्रिक्वेंसी में महसूस होने वाले परिवर्तन को डॉपलर एफेक्ट कहते हैं डॉपलर एफेक्ट किसी भी वेव प्रोड्यूस करने वाले सोर्स में हो सकता है तालाब के पानी में चलते हुए किसी कीडे दवारा बनने वाली waves में या फिर किसी चलती हुई ambulance की sound waves में जब कोई wave produce करने वाला object किसी fixed point या observer की तरफ आता है या उससे दूर जाता है तो Doppler effect देखने को मिलता है object के सामने वाली waves compress हो जाती है और उसके पीछे की waves फैल जाती है यहाँ पर Doppler effect चलती हुई ambulance के सायरन से उत्पन होने वाले sound से संबंदित है रुक्य हुई ambulance के सायरन की pitch स्थेर होती है इस समय सायरन की sound waves सभी तरफ एक समान है जब ambulance आगे बढ़ती है तब भी uniform sound waves produce करती है लेकिन इसके आगे की ओर sound waves compress होने लगती है जिससे wave की frequency बढ़ जाती है इसलिए किसी observer की ओर आती हुई ambulance के सायरन की sound उससे high pitch पर सुनाई देगी जैसे ही ambulance पास से होकर दूर जाती है तो सायरन की sound waves फैलने लगती है इस तरह waves की frequency कम हो जाती है और observer को उसकी आवाज पहले के मुकाबले एक lower pitch पर सुनाई देती है तो यही वज़ा है जब एक ambulance किसी observer के पास आकर दूर जाती है तो उससे सायरन की sound की pitch high से low होती होई सुनाई देती है हुआ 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 है